Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to tell you about stages of child development. यानी बेसिक स्टेजेस आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में क्या क्या डिफरेंसेस होते हैं, किस तरह ये दोनों आपस में डिफरेंट हैं। इस वीडियो में हम स्टेजेस के बारे में पढ़ेंगे कि स्टेजेस कौन कौन सी होती हैं एक Child development की। फर्स्ट स्टेज होती है प्रीनेटल, यानी जो नाइन मंथ्स होते हैं, बच्चा गर्भ में होता है, गर्भावस्था होती है उसकी, उसमें उसका डेवलपमेंट किस तरह होता है। तो फिजिकल डेवलपमेंट उसमें हाई स्पीड में चलता है और क्योंकि उसमें बॉडी पार्ट्स बनते हैं बच्चे के। उसके बाद है कॉग्निटिव डेवलपमेंट, क्योंकि उसका मानसिक विकास होता है। अब ये नहीं जानते हम या कोई भी साइंटिस्ट अब तक ये नहीं बता पाया है कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट उसका प्रीनेटल पीरियड में कितना और किस स्टेज तक होता है। सोशो इमोशनल डेवलपमेंट, इस डेवलपमेंट के बारे में भी कोई अभी तक जान नहीं पाया है। नेक्स्ट इसमें स्टेज है इन्फेंसी, यानी ज़ीरो टू टू इयर्स, जब बच्चा दो साल तक होता है, ज़ीरो से लेके जब उसका बर्थ होता है उसके बाद से दो साल तक, उसके अंदर जो फिजिकल डेवलपमेंट होती है उसकी स्पीड स्लो हो जाती है क्योंकि बच्चा धीरे धीरे बढ़ना स्टार्ट करता है। उसके बाद कॉग्निटिव डेवलपमेंट पढ़ेंगे। कॉग्निटिव डेवलपमेंट उसका थोड़ा थोड़ा होता है, वो लैंग्वेज सीखना स्टार्ट करता है, हाथ पैर चलाने थोड़े बहुत स्टार्ट करता है, उसकी मोटर स्किल्स भी बढ़ती हैं, इमोशंस भी बढ़ते हैं। नेक्स्ट उसमें है सोशो इमोशनल डेवलपमेंट, तो वो विद पेरेंट्स और सिबलिंग्स वो अपने सोशियो इमोशनल डेवलपमेंट को इंक्रीज करता है। एट होम, यानी समाजीकरण उसका घर पे रहकर ही होता है उस टाइम पे। थर्ड है हमारा अर्ली चाइल्डहुड, यानी टू टू सिक्स ईयर्स, मतलब दो से छः साल तक हमारा अर्ली चाइल्डहुड होता है, यानी बचपन। तो इसको टॉय एज या इनिशिएटिव एज भी बोलते हैं, प्ले एज, जैसे उस टाइम पर बच्चों का होता है कि वो गेम्स वगैरह में ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं, तो उसमें भी हमारा फर्स्ट है फिजिकल डेवलपमेंट। ग्रोथ होता है बट वो थोड़ी होती है, मतलब बच्चे चलना सीखते हैं, धीरे धीरे दौड़ना सीखते हैं, इसके अंदर ही थोड़ी बहुत होती है मतलब। नेक्स्ट है कॉग्निटिव डेवलपमेंट, जिसमें ज़्यादा थिंकिंग, इसमें होता है कि बच्चे बच्चों का हम बेसिकली मानते हैं कि जो बच्चे होते हैं वो स्टार्टिंग से, मतलब चाइल्डहुड के अंदर प्रीनेटल के बाद से ज़ीरो टू टू या थ्री इयर्स तक बच्चे लैंग्वेज वगैरह ज़्यादा कॉपी करते हैं, हर चीज़ को वो कॉपी करते हैं। जिस एनवायरनमेंट में आप उनको रखेंगे बच्चे उसी तरह से डेवलपमेंट करेंगे। तो उनकी जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट होती है वो ज़्यादातर ऐसा करते हैं कि अपने पेरेंट्स को देख के या किसी को भी घर में देख के वो नकल उतारते हैं। जैसे गर्ल्स होती हैं मम्मी को साड़ी वगैरह पहनते हुए देखती हैं या मेकअप वगैरह, तो वो उसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड होती हैं। और बॉयज़ होते हैं तो वो अपने पापा को देख के या कोई भी है घर में तो उसको देख के उनकी नकल उतारते हैं। नेक्स्ट है सोशियो इमोशनल डेवलपमेंट। तो इसमें होता है स्कूल स्टार्टिंग में ऐसा होता है कि बच्चों को प्ले स्कूल में भेज दिया जाता है। उस टाइम पर जो भी बच्चे सीखते हैं वो उनका समाजीकरण जो उसका प्रोसेस होता है वहाँ पर उसमें वो मित्र बनाते हैं अपने और लैंग्वेज वगैरह सीखते हैं हाई स्पीड में, क्योंकि उस टाइम पर हम उनको प्ले स्कूल में इसीलिए डालते हैं ताकि वो लैंग्वेज वगैरह पर ध्यान दें और अपने एनवायरनमेंट से रिलेटेड सारी चीज़ें सीखें। फोर्थ है हमारा मिडिल एंड लेट चाइल्डहुड, मतलब गैंग एज। जो स्कूल में हम एडमिशन बच्चों को दिलाते हैं उसके बाद इसका जो एज है वो सिक्स टू इलेवन ईयर्स है। छः से ग्यारह साल के बच्चे ऐसा करते हैं कि वो अपना एक गैंग बना लेते हैं। गैंग मतलब वो उन, उनका एक फ्रेंड ग्रुप होता है, पीयर ग्रुप, जिससे वो आपस में अपने कनेक्शंस को बनाते हैं। इसमें भी ऐसा होता है कि फिजिकल डेवलपमेंट जो है वो बहुत कम होता है, क्योंकि इस एज में फिजिकली जितना उसको बढ़ना था वो थोड़ा बहुत बढ़ता है इस एज में। नेक्स्ट है कॉग्निटिव डेवलपमेंट, वो बढ़ता रहता है क्योंकि वो स्कूल में जाता है, अपने टीचर्स से मिलता है, स्टूडेंट से मिलता है, अपने स्कूल के एनवायरनमेंट को देखता है, तो वो काफ़ी कुछ सीखता है उससे। नेक्स्ट है सोशियो इमोशनल डेवलपमेंट यानी सोशलाइजेशन, समाजीकरण। तो समाजीकरण उसका काफ़ी अच्छे अच्छी तरीके से होता है स्कूल में, क्योंकि वो एनवायरनमेंट उसको ऐसा दिया जाता है कि वो क्रिएटिविटी या स्कूल में प्रेयर हो रही है, असेंबली में जा रहा है, क्या क्या स्कूल के रूल्स हैं उन सबको फॉलो करता है और अपने पीयर ग्रुप के साथ ग्रुप में सारे वर्क करता है। इसमें होता है कि स्कूल में जो एजेंट्स होते हैं, एक तरीके से हम मान सकते हैं कि एजेंट्स होते हैं जो हमारा स्कूल होता है, फ्रेंड्स होते हैं, पेरेंट्स होते हैं। तो ये इस तरीके से होता है कि गर्ल्स जो हैं वो अपनी अपना एक अलग ग्रुप बनाती हैं और बॉयज़ जो है वो अपना एक अलग ग्रुप बनाते हैं। मतलब ये बायोलॉजिकल फैक्टर होता है एक तरीके से कि बॉयज़ बॉयज़ के साथ ही इंटरेस्टेड होते हैं और गर्ल्स गर्ल्स के साथ ही इंटरेस्टेड होती हैं ग्रुप बनाने में स्कूल में इस एज के टाइम पर। नेक्स्ट है आपका फिफ्थ एडोलेसेंस एज यानी इलेवन टू सेवनटीन ईयर्स। इसमें होता है कि आपकी फिजिकल डेवलपमेंट होती है, अडल्ट एज होती है ये आपकी, और फिजिकल डेवलपमेंट में है सम फिजिकल हार्मोनल चेंजेस। उस टाइम पर आपके कुछ हार्मोनल चेंजेस होते हैं। नेक्स्ट है कॉग्निटिव डेवलपमेंट, जिसमें हाईएस्ट थिंकिंग डेवलपमेंट। इस एज में बच्चे सोचते हैं, बच्चे अपने कैरि अपना कैरियर बनाते हैं और ये सोचते हैं कि उन्हें आगे अपने कैरियर में क्या करना है, क्या बनना है, क्या नहीं बनना, उसके अकॉर्डिंग वो अपनी स्टडी करते हैं और उन अपने अपने घर में भी चाहते हैं कि उनको एक अलग उनका स्पेस मिले, उनकी एक अलग रिस्पेक्ट हो। अगर हम इस एज के बच्चे ये ना ही इनका बचपना होता है, ना ही ये बहुत ज़्यादा मैच्योर होते हैं, लेकिन वो ये चाहते हैं कि घर में कोई भी डिस्कशन अगर चल रहा है तो उनसे भी राय ली जाए, उनकी भी कोई वैल्यू हो घर में, ऐसा वो चाहते हैं। नेक्स्ट है सोशो इमोशनल डेवलपमेंट यानी सोशल डेवलपमेंट और इमोशनल डेवलपमेंट। इन दोनों में क्या होता है कि बच्चे इमोशनली इस एज में बहुत ज़्यादा ही इस एज से प्रभावित होते हैं, क्योंकि ये एडोलेसेंस एज होती है और इस टाइम पे इमोशनली बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं स्टूडेंट्स या बच्चे मान लीजिए।
किशोरावस्था के दौरान बालक एक छोटे शिशु के बजाय वयस्क की भांति दिखाना दिखाने का प्रयत्न करता है। वो ये मतलब घर में अगर उनसे पूछे बिना कोई डिसीजन हो जाता है तो बच्चे ये सोचते हैं कि हमसे बिना पूछे इन लोगों ने ये डिसीजन ले लिया, वो एक वयस्क की भांति अपने आप को दिखाने लगते हैं। तो किशोरावस्था की प्रारंभिक अवस्था में बालक जिन शारीरिक परिवर्तनों से गुजरते हैं उसे तरुणावस्था यानी प्यूबर्टी कहते हैं। तो ये होता है कि इसमें बहुत इनका मूड बहुत जल्दी चेंज हो जाता है क्योंकि इसमें हार्मोनल बहुत सारे चेंजेस शरीर के अंदर आते हैं। तो ये एज का फैक्टर है, एडोलेसेंस एज को माना जाता है कि ये बहुत ही मेन फैक्टर, मेन एज होती है अपने पूरी लाइफ की। इस समय पर बच्चे अपना कैरियर बनाते हैं और अपनी लाइफ में सेट होते हैं। तो इस वीडियो में हमने देखा कि बेसिक स्टेजेस Child development की क्या-क्या होती हैं और किस एज में बच्चों का बिहेवियर किस तरीके से चेंज होता है, फिजिकल डेवलपमेंट किस तरह होता है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट किस तरह होता है, सोशल डेवलपमेंट किस तरह होता है, इमोशनल डेवलपमेंट किस तरह होता है, ये चीज़ें आज हमने इस वीडियो में जानी। सबसे बड़ी बात है कि लैंग्वेज डेवलपमेंट यानी जिस एनवायरनमेंट में हम रहेंगे, लैंग्वेज डेवलपमेंट और इमोशनल डेवलपमेंट, जिस तरीके का एनवायरनमेंट हम बच्चे को देंगे उसी तरीके से बच्चों का डेवलपमेंट होगा और वो अपना कैरियर भी उसी के अकॉर्डिंग बनाएंगे। Thank you so much. इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें।